दोस्तों, अगर आप फ्रेशर्स हैं तो आप लोगों के लिए डीआरडीओ में जो है बहुत ही अच्छी वैकेंसी आ रखी है। तो यहाँ पे दोस्तों बीटेक के एमटेक के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। Junior Research Fellowship के लिए इन, इन पे जो है वैकेंसी आ रखी है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में डीआरडीओ में आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करूंगा। तो दोस्तों ये जो डीआरडीओ का डिपार्टमेंट है naval science and technological laboratory, इसमें जो है वैकेंसी आ रखी है। तो बात करते हैं दोस्तों कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बात करूंगा यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर के लिए। तो इसका जो एडवर्टीजमेंट नंबर है दोस्तों N S T L oblique J R F oblique zero one oblique two thousand twenty जो है इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है दोस्तों। Then दोस्तों इस फॉर्म की लास्ट डेट जो रखी गई है 15 जनवरी 2021 रखी गई है। इससे पहले जो आपको फॉर्म को फिलअप कर लेना है। तो क्या यहाँ पे Education Qualification है देख लेते हैं दोस्तों, और क्या सैलरी वगैरह यहाँ पे दिया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है Junior Research Fellowship के लिए वैकेंसी निकल रखी है। अगर दोस्तों यहाँ पे बात किया जाए तो अगर आप देखोगे यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसीज निकल रखी है दोस्तों, अगर Mechanical Engg. की बात की जाए तो यहाँ पे चार जो है Mechanical Engg. के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। Electrical Engg. के लिए तीन, then दोस्तों इसी तरह कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए तीन वैकेंसीज हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तीन ब्रांच जो एलिजिबल है। जो Education Qualification यहाँ पे रिक्वायरमेंट है दोस्तों, तो आपका जो है B B Tech in mechanical electrical, then दोस्तों कंप्यूटर साइंस के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं विथ दोस्तों आपको GATE score यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। Then दोस्तों यहाँ पे अगर आपने पास GATE score नहीं है, अगर आपने Post Graduate Degree कर रखा है in the field of computer science, electrical and mechanical, तो भी जो है आप फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो बात किया जाए नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की, तो अभी जो मैंने आपको दिखाई ये यहाँ पे नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हो गई। एज लिमिट जो है यहाँ पे 28 साल रखी गई है। और दोस्तों इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको करना क्या है, पहले तो इसका एप्लीकेशन फॉर्म मैं आपको दिखा दूंगा। वो फॉर्म को फिलअप करके आपको जो है इस, इसको जो है मतलब भेज देना है। जो एड्रेस रहेगा दोस्तों the director N S T L Vijayanagar Visakhapatnam में जो है इसको आपको सेंड कर देना है। और वहाँ पे जो है अपने मार्कशीट और जो भी आपके वैलिड स्कोर गेट का स्कोर है उसको जो है यहाँ पे आपको सेंड करना है। और दस रुपये का जो है दोस्तों यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है in the favour of director N S L T Visakhapatnam. Then दोस्तों अगर आप S C S T O B C हो तो आपको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं कर देना पड़ेगा। और यहाँ पे जो है दोस्तों आपका इंटरव्यू के बेसिस पे जो है सिलेक्शन होगा। तो इसका आप दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं, यहाँ पे मतलब एप्लीकेशन फॉर्म देख सकते हैं, आपको सामने यहाँ पे शो कर रहा है। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दूंगा। अगर आप यहाँ पे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फुलफिल करते हो तो आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो देखो कि अगर आप दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी रखी गई है काफ़ी अच्छी रखी गई यहाँ पे सैलरी। तो यहाँ पे सैलरी जो है आपको अगर आप देखोगे तो इकतीस हज़ार जो है मंथली स्टाइपेंड दिया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों हाउस रेंट जो House Rent Allowance होता है वो जो है आपको यहाँ पे सुविधा प्राप्त होगी। तो ये काफ़ी अच्छा मौका आया हुआ है। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट कर रखा है, अगर आपके पास GATE score भी है तो आप भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, नहीं भी है तो आप दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट के बेसिस पर जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। शर्त ये है दोस्तों कि आपके ग्रेजुएशन में और जो Post Graduate Degree है, यानी कि M.Tech की डिग्री है, उसमें जो है first division होना ज़रूरी है। तो ये इन्फॉर्मेशन जो थी आपका DRDO की तरफ से आई हुई थी naval science and technology laboratory में। अगर आप यहाँ पे इच्छुक हैं या फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके फॉर्म को ईजिली फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों आप मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.